Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं सुमन और आप देख रहे हैं suman's vlog and lifestyle। मैंने LG की washing machine मंगाई है। ये मैंने अमेज़ोन से ऑनलाइन ऑर्डर की थी, जो कि मुझे 24 घंटों के अंदर ही रिसीव हो गई है। तो बहुत ही फास्ट सर्विस है, सबसे अच्छी बात अमेज़ोन की ये है। और बहुत सर्च करने के बाद आ, मैंने ये देखा कि LG की washing machine ही सबसे अच्छी है, तो इसीलिए मैंने इसको ऑर्डर किया। इसका जो रिव्यू था वो बहुत अच्छा था, 5 स्टार है। और इसकी पैकेजिंग बहुत अच्छी है, इसमें कोई टूट फूट नहीं हुई है। नहीं तो एक बार शायद किसी ने मंगाया था, उसमें कुछ टूटा हुआ निकला था, डिफेक्टिव पीस था, लेकिन ये काफ़ी अच्छा है। और इसकी मार्केट में वैल्यू है 20,990, लेकिन मुझे ये मिली है 14,990 रुपये में। अगर आप किसी फेस्टिवल के टाइम इसको आ, लेते हैं तो और भी डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम इसको ओपन कर लेते हैं। ये देखिए, ये बड़ी सी पॉलीथीन इसके ऊपर चढ़ी हुई थी और कलर इसमें यही एक अवेलेबल था। बस बात ये थी कि इसमें और कोई कलर नहीं था, लेकिन ये कलर भी मुझे बहुत अच्छा लगा। पर्पल और वाइट का कॉम्बिनेशन है, इसमें यही एक कलर था, तो ये भी मुझे अच्छा लगा और मैंने ऑर्डर कर दी। तो ये मैं आपको खोल कर दिखाती हूँ। और इसको जो यूज़ करना है वो बहुत ही आसान है। ये सेमी ऑटोमेटिक है और सारी चीज़ें इस पर लिखी हुई हैं। 5 ईयर वारंटी है। सारे बटन आपको मैं दिखा दे रही हूँ। Soak, wash, timer, wash selector, इसमें आप जनरल और स्ट्रॉन्ग ये सारी चीज़ें हैं। स्पिन टाइमर है। तो बहुत ही इजी है इसको यूज़ करना। ये 8.5 kg की है। इससे पहले जो मेरे पास थी वो 5 kg की थी शायद। और ये dryer है, ये भी मैं आपको खोल के दिखा दे रही हूँ। इसके अंदर ही सारा ये जो पाइप, पानी लगाने वाला पाइप होता है, ये सारी चीज़ें इसी के अंदर थी।
और इसको बीच में टेप से भी चिपका कर रखा हुआ था, जिससे कि ये बिल्कुल भी हिले नहीं, क्योंकि इसी की वजह से अंदर लाते समय टूट जाता है, तो टेप से भी चिपका हुआ था। ये पानी के लिए पाइप है और इसे थर्माकोल, इसको पैक करने में थर्माकोल का भी यूज़ था। और ये जो ब्लू कलर के बटन बड़े-बड़े दे रखे हैं, इसको आपको पंद्रह दिन में वॉश करना होगा। यहाँ पर ही कपड़ों की गंदगी जमती है, तो इसमें पंद्रह दिन में आपको साफ़ करना होगा अच्छे से। इसको यूज़ करने के बाद अच्छे से पानी से आप इसको वॉश करके रखें, नहीं तो जो मिट्टी गंदगी होती है वो मशीन को ख़राब कर देती है। तो आपको यूज़ करने के बाद इसको अच्छे से वॉश करना होगा। सारी चीज़ें इस पर आपको लिखी हुई हैं कि कैसे यूज़ करना है, कैसे इसकी सफाई करनी है। इसके साथ एक बुकलेट मिली हुई है, उसमें सारी चीज़ें डिटेल में दी हुई हैं कि अगर इसमें कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो आप उसको कैसे सही कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें भी दे रखी हैं। तो इसको यूज़ करना भी बहुत इजी है। और अगर थोड़ी बहुत मतलब छोटी-मोटी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप बुकलेट देख के उसको सही भी कर सकते हैं। धुलाई के बाद आप इसको क्या कैसे इसको साफ़ करें, वो सारी चीज़ें भी दे रखी हैं। मैंने भी पढ़कर ही इसको यूज़ किया है। बस एक यहाँ पर एक बात और हुई कि जो डेमो करके दिखाते हैं वो नहीं आए चौबीस घंटे के अंदर, वो आ जाते हैं लेकिन वो नहीं आए थे और ना ही मैंने उनको फ़ोन किया क्योंकि मैंने खुद ही यूज़ कर लिया था, तो मैंने उनको नहीं बुलाया, लेकिन उन्हें अपने आप से आना चाहिए था, ये एक बात है। तो चलिए मैं आपको इसको यूज़ करके दिखाती हूँ। मैंने सोचा कि मैं आपको रिव्यू तब दूँ जब मैं इसमें कपड़े वॉश कर लूँ और मुझे पता चल जाए, क्योंकि रियल बात तभी पता चलती है जब आप उसमें कपड़े वॉश कर लें। तो इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें यूज़ करने से पहले आप उसकी पूजा ज़रूर करें। और मैंने यहाँ पर कपड़े लगा दिए हैं। सोक करने के लिए मैंने टाइमर सेट कर दिया था, तो 45 मिनट सेट किया था मैंने। और अगर आपके कपड़े ज़्यादा गंदे हैं तो आप दो बार उसको चलाइए। तो कपड़े धुल चुके हैं, तो अब मैं इसको ड्रायर मशीन में डाल दूँगी। सबसे अच्छी बात ये होती है कि अगर बारिश का भी टाइम है तो आपके कपड़े जल्दी सूख जाएंगे, क्योंकि आप कपड़े उसको ड्रायर में लगा सकते हैं तो पाँच मिनट में ही कपड़े सूख जाते हैं। आप चाहे तो उसको फ़ैन में डाल दीजिए और कपड़े सूख जाएंगे। तो I hope आप लोगों को आज का ये LG washing machine का रिव्यू अच्छा लगा होगा, और अगर आपके लिए यूज़फुल रहे ये रिव्यू तो please do like, share and comment and subscribe my YouTube channel Suman's vlog and lifestyle. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।